नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल मी Saheli पर। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ पोहे से बनाए जाने वाले सबसे स्वादिष्ट रेसिपी, जिसे आप एक बार बना लेंगे तो यकीन मानिए बार-बार बनाना चाहेंगे। बड़े हो या बच्चे बहुत पसंद से इन्हें खाएंगे और इसे बनाने में बहुत ज़्यादा हमें तेल की भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। तो सबसे पहले पोहे आपको कौन सा लेंगे इस रेसिपी के लिए, तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, हमारे पास मोटा वाला पोहा है। आप यहाँ इस रेसिपी के लिए कोई सा भी पोहा ले सकते हैं। जो बारीक वाला नायलॉन पोहा होता है उसका भी आप बना सकते हैं। इसका रेसिपी पतला वाला बारीक वाला आप पोहा लेंगे तो थोड़ा सा ज़्यादा करके लीजिएगा, और मोटा वाला जो है ये थोड़ा कम भी रहता है तो इसका आपको सामग्री ज़्यादा बन के मिलेगा। तो फ्रेंड्स चलिए अब इसे बना के आपको दिखाती हूँ कि इसका आप रेसिपी कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले पोहे को नाप के लेना है। किसी भी कप या कटोरे से आप इसे नाप के लीजिए, तब आपको पता चलेगा कि कितना आदमी के लिए आप ये बना सकते हैं, तो आपको कितना पोहा का ज़रूरत होगा। नापने के लिए आप यहाँ पर देखिए इस तरीके का कप या कोई भी छोटा बड़ा कटोरी आप ले सकते हैं। आपको ज़्यादा बनाना है कम बनाना है तो आप अपने हिसाब से बनाइएगा। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, हमारी रेसिपी आपको पसंद आएगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और नहीं भी पसंद आए फिर भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा प्लीज़। दोस्तों आपके सब्सक्राइब और आपके सपोर्ट को हर यूट्यूबर का बहुत ही ज़रूरत होता है, तो आप लोग थोड़ा थोड़ा सा अपना सपोर्टिव हाथ बढ़ाएं तो सभी कोई को सभी कोई का कल्याण हो सकता है। तो यहाँ पर मैंने दो कप पोहे का इस्तेमाल किया है। सबसे पहले आप एक पैन चढ़ा लें या कढ़ाई चढ़ा लें और इसमें डाल दें पोहे को। गैस के आंच को थोड़ा मीडियम करके रखिए और दो मिनट तक पोहे को लगातार चलाते हुए भूनना है। इसमें जो हल्का सा नमी है वो नमी ख़त्म हो जाए, हमें पोहे को भूनना बिल्कुल भी नहीं है। ये हल्का सा खस्ता जैसा हो जाए आप समझ लेंगे, जब भूनते हुए दो मिनट होगा, बस इतना ही टाइम में आपका जो पोहा है वो खस्ता हो जाएगा। बहुत ज़्यादा भूनिएगा तो ये एकदम बिल्कुल सूखा सूखा सा हो जाएगा, और हल्का सा जब आप भूनते हैं तो ये बहुत अच्छे से आपके रेसिपी के लिए आपको पोहा मिल जाएगा। फ्रेंड्स पोहे की रेसिपी बहुत सारे अपलोड की हुई हूँ, जैसे कि पोहे की मठरी, पोहे की नमकीन, तो आप चाहे पोहे के कुरकुरे की भी रेसिपी अपलोड की हुई हूँ, आप चाहें तो देख सकते हैं। और आज वाला जो रेसिपी है ये अलग है, सबसे अलग है और कुछ नया भी है। तो यहाँ पर देखिए अब हमारा जो पोहा है बहुत अच्छे से हल्का सा एक दो पोहा चटकने लगा है, यानी कि ये भून चुका है। अब इसे निकाल के और दूसरे बर्तन में हमें रखना है ठंडा होने के लिए, क्योंकि आप पैन में इसे छोड़ेंगे तो ये जल सकता है।
तो चलिए इसे निकाल लेती हूँ प्लेट में और अच्छे से ठंडा होने देती हूँ। थोड़ा ही देर लगेगा और पोहा अच्छे से ठंडा भी हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, दो मिनट, एक मिनट छोड़िए और आराम से ये काम लायक हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा पोहा जो है ठंडा हो चुका है। अब इसे डालना है हमें मिक्सर जार में। मिक्सर जार में डालने के बाद इसका हमें अच्छा सा एक पाउडर बनाना है। बहुत ज़्यादा दरदरा भी नहीं रखना है, थोड़ा जितना ये पीस के बारीक हो सके उस टाइप से आप इसे पीस लीजिएगा। और इसके अंदर डालना हमें एक चम्मच खड़ा धनिया। तो धनिया कच्चा ही है, ये बिल्कुल भी उलाया माने कि इसे रोस्ट नहीं किया गया है, इस तरीके से ही है कच्चा। तो इसमें एक चम्मच डाल दीजिए, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। पोहे के साथ देखिए हमारा धनिया भी अच्छे से पीस चुका है। अब इसे बिना छाने हुए हमें निकाल लेना है। तो दो कप पोहे से जब आप इस तरीके से आटा तैयार करते हैं तो आपको एक कप आटा मिल जाता है। और बारीक वाला आप पोहा लेंगे तो दो कप पोहे से आपको एक कप आटा नहीं मिलेगा। यही अंतर है बारीक वाला और मोटा वाला पोहा में। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छा से ये हल्का सा बारीक भी है लेकिन ये थोड़ा दरदरा भी है। तो इसी तरीके का चाहिए होगा हमें पोहा। अब यहाँ पर वापस से उसी पैन को चढ़ाया है मैंने चूल्हे पर और इसमें डालना है हमें दो चम्मच के जितना तेल। इसके अंदर हमें बहुत ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं करना है, तो जो घर का नॉर्मल चम्मच होता है छोटा वाला, उसी से दो चम्मच तेल इसमें डाली हो। तेल को थोड़ा गर्म होने दीजिए और आँच को कम कर दीजिए। अब इसमें डालिए एक छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच अजवाइन। गैस के आंच को बिल्कुल कम कीजिए, कोई भी इसमें तड़का जो है हमें जलाना नहीं है। थोड़ा कड़ी पत्ता बारीक कटा हुआ और साथ ही में इसमें डालना हमें हरी मिर्ची। तो तीन से चार हरी मिर्ची का इस्तेमाल कर लें, आप देख लें बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप अपने हिसाब से मिर्ची और मसाला सेट कर लीजिएगा। अब यहाँ पर सूखा मसाला थोड़ा थोड़ा सा डाला जाएगा, जैसे कि हल्दी पाउडर दो पिंच के जितना, लाल मिर्ची पाउडर दो पिंच के जितना और थोड़ा सा ये है कश्मीरी लाल मिर्च और तीखा वाला लाल मिर्च, ये है गरम मसाला, थोड़ा सा धनिया पाउडर और सारे चीज़ को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। बस एक बार ही मिक्स करना है, उसके बाद इसमें डाल देना हमें पोहे के पाउडर को और गैस को बंद कर देना है। गैस को बंद करने के बाद इसे अच्छे से पैन में मिक्स कीजिए। इससे क्या होगा कि जो इसमें तेल और मसाले का फ्लेवर वाला तेल जो है वो सब पोहे में आ जाएगा और ये बहुत अच्छे से आपका जो है पोहा मसाले मसाले जैसा हो जाएगा। तो अभी इसे निकाल लेना हमें दूसरे बर्तन में।
वीडियो पूरा देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएगा और आप इसे ज़रूर बनाना चाहेंगे। शाम हो, सुबह हो, कभी भी आप इसे बनाना चाहेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर पोहे को निकाल ली हूँ जिससे कि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। ऐसे पैन में डाल के तुरंत ही मसाले मिक्स करके और निकाला गया है तो ये ज़्यादा गर्म अभी नहीं है, तुरंत ही ठंडा हो जाएगा। तो अभी इसमें डालना है हमें नमक, स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालना है। और इसमें थोड़ा नींबू का रस या अमचूर पाउडर, दोनों में से ज़रूर कुछ एक डालिएगा फ्रेंड्स। इसमें डाला हुआ, डालना है अब हमें एकदम फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया और कड़ी पत्ता भी डाला गया है। आपके पास जो है एक भी है तो आप डाल लें और दोनों है तो दोनों ही डालें। और थोड़ा सा अदरक को इस तरीके से कद्दूकस करके, अदरक को पका के नहीं डाली हूँ क्योंकि फ्रेश अदरक का टेस्ट इसके अंदर बहुत ही अच्छा आता है। अब देखिए अच्छा से इसे बाइंडिंग करने के लिए, इसे मिक्स करने के लिए हमने आलू का इस्तेमाल किया है। इसमें ना ही बेसन, ना ही चावल का आटा और ना ही गेहूँ का आटा, ना ही मैदा, कोई भी चीज़ का इस्तेमाल हमें नहीं करना है। सारे सामग्री जो इसके अंदर जाएगा वो पहले से पका हुआ है, जैसे कि पोहे पका हुआ है, जो इसमें मसाला गया है टोटल पका हुआ है और आलू भी हमारा उबला हुआ है। ये वाले जो रेसिपी है फ्रेंड्स, इसे बनने में ज़रा सा भी टाइम नहीं लगेगा और खाने में इतना स्वादिष्ट होता है कि जब आप बना के खाएंगे तभी आप समझ पाएंगे। एक कप पोहे के आटा के लिए यहाँ पर दो बड़े साइज़ का आलू का इस्तेमाल कर रही हूँ। इतना में हमारा रेसिपी बहुत अच्छा बन जाता है। यदि आप बना रहे हैं और आपको और आलू का ज़रूरत पड़े, यानी कि आप बना रहे हैं वो अच्छे से बंद नहीं रहा है, तो आप इसके अंदर एक आधा आलू और इस्तेमाल कर सकते हैं। आलू आप अपने पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसका कोई नाप तोल नहीं है कि एक कप आटा में आपको दो ही आलू डालना है, आप तीन भी डाल सकते हैं। और अच्छे से जैसे आटा हम लोग गूँथते हैं बिल्कुल वैसे ही इसे गूँथना है और इसे गूँथते हुए बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं की थी, फिर भी हमारा आटा बहुत अच्छे से गुथ गया था। यदि आपको दिक्कत हो, लगे कि बहुत ज़्यादा सूखा सूखा सा है, ये बंद नहीं रहा है, तो आप थोड़ा सा पानी का छींटा इसमें मार लीजिएगा। देखिए हमारा पोहा का आटा जो है बहुत अच्छे से तैयार हो गया है। अब इसमें से छोटा-छोटा सा हमें लोई लेना है और इस तरीके से कटलेट का शेप दे देना है। शेप आप इसका गोल गोल भी रख सकते हैं और कुछ इस तरीके से भी कर सकते हैं। जितना अच्छा से बनाएंगे उतना अच्छा से आप इसे बना सकते हैं और आप इससे भी अच्छा शेप देना चाहें तो दे सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें सारे पोहे के कटलेट को बना के पहले तैयार कर लेना है। और इसका जो बनाने का तरीका है वो भी बिल्कुल सिंपल है। इसमें आपको कुछ भी ज़्यादा तामझाम नहीं करना पड़ेगा और झटपट से आप ढेर सारा कटलेट बना के रख सकते हैं। और एक कप पोहे के आटा और दो आलू से देखिए हमारा कितना सारा नाश्ता बनके यहाँ पर तैयार हो गया है।
तो इसके ऊपर हमें कुछ भी नहीं लगाना है, जैसे होता है ना कॉर्नफ्लावर के घोल में डिप कीजिए, फिर कॉर्न कुछ इसके ऊपर से लगाइए, जैसे कि ब्रेड क्रम्स चाहे सूजी, वो सब कुछ भी आपको नहीं करना है, झटपट से वाली रेसिपी है। फिर से पैन में दो चम्मच तेल डाला है मैंने और अच्छे से चारों तरफ फैला दीजिए और इसमें डाल दीजिए कटलेट को। ना ही ज़्यादा तेल, ना ही ज़्यादा मसाला, और पकाने में भी बहुत कम समय जाएगा क्योंकि ये पहले से ही पका हुआ है। तो थोड़ा सा इसे हमें क्रिस्पी करना है जिसे खाने में ही अच्छा लगे। तो एक बार में ढेर सारा नाश्ता हमारे पैन के अंदर भी आगे आप देख पा रहे हैं। और धीरे धीरे से इसे इस तरीके से हल्का सा हिला दे और ज़्यादा इसे छूछा नहीं करें, नहीं तो ये सॉफ्ट है तो हो सकता है कि टूट जाएगा। तो इसे एक तरफ से हो जाने के बाद दूसरी तरफ से पलट के और अच्छा लाल होने तक हमें सेलो फ्राई कर लेना है। देखिए इसी तरीके से। तो चलिए फ्रेंड्स, सारे को दूसरे तरफ पलट देती हूँ और इधर से भी हल्का सा आपको तेल डालना पड़ेगा। तो हल्का सा डालिए, आधा चम्मच के जितना ऊपर से चारों तरफ से फैला के तेल डाल दीजिए, जिससे कि अच्छे से ये दोनों तरफ से बराबर फ्राई हो जाए। देखिए हमारा कटलेट बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है और ये खस्ता भी हो चुका है। अब सारे को निकाल लेना है। देखिए ऊपर से एकदम खस्ता है और जब आप खाएंगे तो नीचे एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट सा आपको लगेगा। आलू और पोहा पहले से भुना हुआ है और इसे आप कोई भी चटनी के साथ खा सकते हैं, दही के साथ खा सकते हैं, रायते के साथ खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आज का वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अच्छा लगा होगा तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। सिंपल से पोहे और आलू के साथ बनने वाली एकदम चटपटी सुपर टेस्टी नाश्ता है। तो फ्रेंड्स मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ।